हेलो एवरीवन वेल्कम यूट्यूब चैनल परिस्टेडिया उनलाइन क्लास 6 टॉपिक चल रहे है बेसिक जिमेट्रिकल आइडियास लास्ट वीडियो देवेच आपां एक्सरसाइस 10.1 कावर किती सी आज आपां करन जा रहे हैं बेसिक डेफिनेशन एक्सरसाइस 10.2 दिया पन्सब्तों पहले है करव कि उन्दिया वडिस करव करद कर आप लिए स्मूथ लाइन एक हूं दियाज स्मूथ लाइन आप युन्द युन्धिया बिना पैननू चक्के ठीक है without any help of a ruler ठीक है अपा इन्हों की बनाता है की बनगी एक करव बनगी ठीक है इससे दरीके नल that is also a करव ठीक है करव की उन्दी अपने को that can be drawn without the help of a scale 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 तो बिना help नल ठीक है जो आपा draw करांगे that is our करव ठीक है करव की उन्दी है बिना pen नूचके जाब बिना marker नूचके जो आपा draw कर रहें स्ट्रह ठीक है that is a करव उके इन्हों की कांगे अपका करव करवगे और करवधी टाइप मेंदी है जो पहली टाइप है करवधी सिंपल करव सबतों पिलना आगी सिंपल पर कुर्फ करव कि ओ आ उफ आपने आपनो क्रॉस्ट ना करे इस अ सिछ सभी हो गया ठीक है डैटीज्फ पर शेंपल कर ओके है तीए गेंड एंड जंदी नहीं सिमुख नहीं तरी अबने खुल कई आगी simpler कर व टा इंदी ड़र बिच दू नॉट क्रॉस इटसेल जो आपने आपने क्रॉस अ ना कर दियो उन्हांनोंगर एक फेप्स देवे चुं दिया इन्हों आपके बोड दो पर ड्र 추्व नहीं कर सबस्क्राब हो कऒडी आपनों क्रोस ना करए अपने कलके स्कवर ने जिल्ड आपने को सिंपल तो बादmenzung ऐगी ओपन करण ओसतो बाद की आगे ओपन करण और किया जो अपन शुरूत कर देका जोध स्टार्टिंग पंट्ट टो चलै आपने कुल किया औरे तब अपने और उपने किये हैंड पोइंट मिया अपने को लकिया उंड पॉइंट प्राइं पॉंट इस तॉर्ट पॉ Ear दो इन ड़ी आपसे आथपल्ट ना उन्हेकं बेंट आम्सेट ट्रूर सर नंकर ना मिलन न तहीक है अपने होफना नचरब सब्सक्राइब झाल सब्सक्राइब करते नियुकित पंद उल्कुल सब्सक्राइब करने अपन करव जड़ी बंद होजे उन्हों पाई कांगे क्लोजड करव कांगे ठीक है उस्तों बाद नेक्स्ट आपने कोल करव लिनियर करव लिनियर chain है नेक्स अपने को लुकार्वी लिनियर है कर्वी लीनियर के इन दौ कराम्दी से लिए पर बंद रह थिक जो करफदी शेप तो है पर इसट्रान की तो होगी क्लोज्ट करव है पर क्या यह शेप लिए फारत कर न मिद रहा है तो को area normally येक्ष्ट आपने को क्या लिनियर दा मतले मुनदा है स्ट्रेइट लाइन है मो monopol है ठीड लाइन स्ट्रेैट लइन ठीड लाइन ठीडर स्ट्रेट लाइन्स मीन्स जदो कि यह क्लूस्ट करभ स theor हें लाइन अगर करब बांडरी कि ओके या तुस्त सिर्फ लीनियर भी कह सकते क्लोउज शैप है पर कि लाइन वी Columbus बनी हो यह एक कर बढ़ gefण बनी हो यह एक अधि हव नल्ब बनी हो यह लाइन से फमाल्न्ह बनी हो यह केडिविगर है यह अपने को यह कल कि she गरने दिक्क है देखो एस स्टार्डिंग पॉईंट है या अपने कोल की है एंडिंग पॉइंट है so that is a closed shape वह स्थ बाद की आ है parts of simple करव simple closed करव next अपने कोल है parts a parts of simple closed करव है जी भी होएंपाले म् हिंपले टो हो एकश्टीरियोर इनटी डिय wizard अंडे абсолютно बांडरी नंडत रिधर पहला अपने को किया दःत है इंटीर्य इंटीर्यर इंटीर्यर wymיל इन्साईड दा करम है इंसाइड दा कर अ गार्थ है अंदर ले पास से अंदर ले पास से अपने को ले शेप आगी तो जो अंदर ले पास से पॉंइंट है डे आर इंटीरियर एबी सी डी अन्ड य ये तब्याकर आंगे अधसी सी डी औरíliaर points of closed curve यह अपने कोल किया interior point है closed curve दे interior मतलब अंदर ले पासे ठीक है अंदर ले पासे जड़े point है they are called as interior points of curve ठीक है interior ता मिनी क्यों दा अंदर ले पासे जो closed figure आप रूम दे अंदर बैठे हैं तपा interior है आप रूम तो बार गये तपा क्यों होगे exterior होगे ठीक है second अपने को second part exterior second आगे अपने को exterior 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 का मतलब की अंदर बार ले पासे ठीक है outside the outside the closed curve closed curve दे बार ले पासे हों देखां मैं बार ले पासे पॉइंट ड्रो करते यह वाले मेरे को पॉइंट है पी क्या हूँत है ठीक है पी क्यों आर तेन पॉइंट है तो लिखांगे कि मैं पी क्या हूँ आर आर एक्स्टीरियर points to closed curve closed curve दे बार ले पासे point कौन है पी क्या हूँत है आर इंटीरियर मतलब अंदर ले पासे एक्स्टीरियर मतलब बार ले पासे ठीक है अंदर ले पासे कौन है A B C D E बार ले पासे कौन आगा पी क्या हूते आर ठीक है आपा टॉपिक की पढ़ रहे है टॉपिक है पार्स आफ सिंपल क्लोज करव किन्ने पार्स उन्दा दो अपाप पढ़ चुके हैं एक इंटीरियर मतलब हो गया अंदर ले पासे दुझजा की होगा एक्स्टीरियर मतलब क्यों गया बार ले पासे ठाड आगा अपने को लॉ ऑन्दा बॉंडरी जिओ पर होड़ बाउंडरी केडियोगी दाट इस दा बाउंड्री इन दयुपर पइंट रो करते मैं की की आगया एम एन ओ है एंधो बाउंडरी दे ऊपर आप कंधां दे ऊपर बेख़े ऊपर्य मेटंसे लिधे हैं धां लिः उरा है घल यह अऑं पारक दियां कंदांस वेचे जा एक चाड़ की बेख़े आप से बैठे हैं ॉंद भाउंडरी त्या दद की म मा एन ओ आर अन दा बाउंडरी अन दा बाउंडरी आफ क्लोज्ड करब ठीक है एम एन ते ओ कि थे आपने को लो बाउंडरी थे मैं द्वार एक्स्प्लेंड करदा अपने को तेन पाट सुम्धिया पहला हूं दा इंटीरियर इंटीरियर मतलब अंदर ले पासे ए बी सी डी ते ऑपंज पॉइंट है मैं अंदर ले ठीक है उसतों बाद आगा एकस्टीरियर मतलब आ गया बार ले पासे जिसमें कि आगया पी आगया यह ऑगया यह उपने को लो बार ले पासे थार्ड अपने को लुग्णरी मतलब कंदा अने उपर चड़ के बैठे है मतल आपने कोंप पॉलीगंदस टापीच जो अपने कोल पॉलीगन पॉलीगंदफ क्यों है काफी ज्यादा है अगयए वट्यां कला सभभर था काफी जाओ तअंग करेगा तब पॉलीगनद क्लात्ग your कि उन्दाइ पॉली गण और पॉली गण की उन्द है दो वर्ड को मैल के बनाए पॉली पॉली प्लस सा मेंनी कुछ भी ऊसा made by line segments made by line segment line segment की उन्दिया पहली basic introduction ने वेच आप पड़ चुके हैं ठीक है line segment की उन्दिया जिन्दे दो end point उन्दिया ठीक है एक ही उन्दिया close figure उन्दिया close shape उन्दिया ठीक है close shape made by line segment जिए बनाती में एक यह बनगी that is a polygon इन्हों आपकी कहांगे polygon कहांगे ठीक है पहली गलता है close है बंद चरे पसों ठीक है यह की होगी अपने को लो polygon होगी meaning द्वार एक्स्प्लेइन करदा पॉली दा मतलब हुंदा मैंनी गॉन दा मतलब हुंदा साइड जो बहुत सारिया साइड्स तो मिलके बनी होंदिये ठीक है minimum side किन्या होंगिया minimum minimum sides अपने को किन्या होंदिया 3 कटोगट side किन्या होंदिया 3 कोई भी close figure बना only करदी कटोगट किन्या लाइन सेग्मेंट दी जुरूर्त प्यांदिया 3 यह वली अपने कोल minimum ठीक है अपने कोल किया गी minimum मागी होने अपसे नाने बारे पढ़ दे और आपा आज बारे अग्ये पढ़ दे सब तो पहला जो अपने कोल three sides तो मिलके बंधिया three sides तो मिलके बंधिया ओन्हों अपके न्या कट्रेंगल अन्नु अपकी कर न्या छीक है ट्रेंगल ट्राइमेंस थ्री एंगल मेंस एंगल जो तेन साइट तो मिलके बंद ये जड़ा पोलिगन तेन साइड तो मिलके बंद है डेट इस्ट पोलिगन केन्नी साइड होगी 1 2 & 3 ती देर आर थ्री साइद नेक्स्ट उन्द है अपने कोल second quadrilateral एन्नु कर देक वाद्री लेट्रल क्या है quadrilateral की अंद है quad मतलब उन्द है four लेट्रल मतलब की उन्द है sides जिड़ा चार साइट्स तो मिलके बन्द है जिम्रे अपने को ले बन गया that is four four sides okay one two three and four that is a quadrilateral okay next is third number that is pentagon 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 meaning क्योंद है penta means five gone means sides जो किन्नी sides तो मेलके बन्द है five sides तो यह बन गया अपने कोल pentagon okay that is आवर pentagon one two three four and five किन्नी sides जैंदे कोलो five sides ट्रेंगल three sides quadrilateral four sides pentagon five sides next आगी fourth नंबर ते hexagon hexagon और hexagon किन्या side हुँदिया six sides हुँदिया किन्नी sides हुदिया six यह अपने कोल आगी hexagon okay यह अपने कोल किया आगया hexagon आगया ठीक है छे side one two three four five and six next आगया seven number next की आगया अपने को seven side गुदा तो seven side वाल नूखी गज़ आप हैप्टा गन है है अप्टा गन है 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 हैकटा गन हैकश किन्नी side हुदिया seven sides है जोस्तो बाद आगया अपने को six नंबर ते octagon next की है octa octa means eight side on octa गन्ज किन्नी sides हुदिया eight side याद याद रखो ट्रेंगल थी फोर उस्तो बाद पेंटा फ्वाइव हैक्सा शिक्स हैप्टा सेमन ओक्टा मीन्स एट उस्तो बाद आगया सैवंथ नमबर ते नोना गान 9 आगान means 9 sides जिन्दे वेच किनिया sides हुंंधी है 9 sides ते last आगे आपने कोल 8 रमबर थे DECAGAN ठीक है उस तो बाद किया आगा DECAGAN जिन्दे आपने कोल 10 sides होती ठीक है याद रखना 3 वाडा ट्रेंगल होगा 4 वाडरी लीटल 5 वाडा की होगा डेका गरना आगे ठीक है यह सारा कुछ हो गया अपने कुल होना आपकुछ मेन प्रॉपर्टीज दे बारे पड़ देया केड़े केड़े अट्जेसंट एंगल हुन देया केड़े केड़े अपने कुल की अट्जेसंट साइड्स हुन दिया तब स्टार्ट कर देया सब तो प सबीट्रोटं मेटच सब्सक्राइब कर रहा है इस पोई ऑफ है आध अड el An शेमरेगा इसनद टोटन वह वाटक टेक्सष लंड टूट एक्स किसंटी अध़ गए कर दिया थे गैं क्यों था मेंत न लिख जिखे दो साइड़व मीट कर गीए देखो कुल आपने को साइडेश you the next आगीव आपने को रूप साइड साइड पान्हों पता है य। ठीक है तीक है साइड नगा सेगमेंट फॉर्मिंग पॉलीगन जो अपनुप पॉलीगन बनाके देन दियां ठीक है जिमें मैं आपना का ठीक है वान टू थ्री ते फोर क्लोस्ट फिगर बनगी लाइन सेगमेंट इन्हों की कहांगे अपाँ साइड्स कहांगे ठीक है किन्नी साइड्स यह थी आपने देखिए ता वर्टेक्स भी किनने अपने को फोर वर्टेक्स केड़े वर्टेक्स होगे वन टू थ्री एंड फोर दीज आर दा वर्टेक्स नेक्स्ट आपने को डाइगनल थार्ड नमबर ते डाइगनल डाइगनल की उन्द है देखो डाइगनल डाइगनल उन्दा ओपो ट्रॉइन नूं जांगनल हो गया शेयन करता आइट आउडल की यह एगनल पर्फो मुद्हें करता यह है यह तर étaट नंबर पिक यह थिरा अछलप थिक है और एंगल की इन द द धा है इंक्ल की बन गया एंगल आगया होड़ा एंगल की इन इस formed when two side of polygon meet at a vertex मन लो अपने को लो किया ट्रेंगल बनाई में एवली साइड ते वली साइड एथे meet कर रही है ताकि बन गया angle बन गया एवली साइड ते वली साइड एथे meet कर रही है वी की बन गया angle एवली साइड ते अपने को एंगल आगे किनने एंगल है थे 123 एथे किनने एंगल है 123 ते 4 एंगल ओके नेक्स्ट आगे आपने को अपोजीट वर्टेक्स नेक्स्ट की आगया अपने को उप्पोजिट वल्टören आख सम्बने वर्टेक्स नेक्स्ट आगया फिट नंबर ते ऊप्पोजिट वstory स result belle ओ कि आप उपोजिट व्र टेक्स की अंध है मल दोर्च है जू एंधे सम्बने को न table इन दे consists डियागनल नेक्स्ट आगया opposite side next की आगया opposite sides opposite side जिवेंनों नेम देता A B C T D A B D A B D A B D A B D शंबने कोणा है C D T T A D D आपस्च कोणा है B C ओन दे समने वली साइड A B D A C D T A D दे समने कोणा है BC यह अपने कौल की होगी opposite side नेक्स्ट आगी श्यमन नंबर अपॉल SPD अंगल नेक्स्ट कि आगै ऑपॉलिट एंगल सम्ने वड़े अंगल ए दे सम्ने कोन है ए तरह सम्ने कोन है ठीके ए द erste एंगल कोण CHA永 ए टि बट आघ आगे अपने को एड़िय holistic है इड़ियसेंट है एड़ियसेंट है कि I एड़ जेसंट दा मतलब हुंद है घवंडी ग्वंडी जिमें एड़ जेसंट कोन आ भी ते नाल कौन आ डी जिँमें 'चे कीए कोन ङा एक कीया सिरा दे कान अंहेलिय प्रीडल कmbोन है या अज चाल ओफिसे मेरे कार विचान लेके एक इंधर के दर है तो में मेरे की होगे अट्जैसंट होगे मेरे की होगे डोवन्डी होगे ठीक है उसतोब बाद आगया नंबर 11 Ini ते जैसंट्स राइनक ऐड जैसंट्स эпिवत apostles साइट और के भंडी और कोननों भी ती का नाघवनली का ऊना इन करना ऐसे अन दरुदध्य और के उचीज की बंदियर यह संत साइड लास्ट साया अपने को एडजेसंट एंगल और द संगल हैं एंगल बी ट्यां गया नाड़ की आगया ठीक़ इस तरीके नहीं तुसी के सारीयां चीजा देख सकते हो ठीक है पहले आप वर्टेक्स पढ़े हो वर्टेक्स की उंदर जित्थे दो साइड मीट कर दिया ठीक है 40 इसे बद किया एंगल एक वर्टेक्स ते दो साइड मीट कर दिया है उस्त्UNG पाद आपड़ाए सिगा ओपोजीट वर्टेक्स समने वड़े ए दे समने सीसी समने D आ गया, opposite side AB दे समने CD, AD दे समने BC आ गया, opposite angle A दे समने, C दे B दे समने, D एंगल उस्तो बाद adjacent, adjacent दा मीनिंग क्योंदा गवंडी, ठीक है, गवंडी क्योंदा AB दा गवंडी, BC आ गया नार, AD आ गया BC दा गवंडी देखिए, CD आ गया AB आ गया, आपवंडी देखिए, चाहे adjacent vertex देखिए, adjacent angle या adjacent side, तैसी अपने कोल basic introduction 10.2 तो पहला, next कल वाली class देवेचे आपवा करांगे 10.2 exercise